जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं South Africa और इंडिया के बीच में जो सेकेंड ODI Match होने वाला है उस मैच के बारे में। तो दोस्तों ये मैच कल खेला जाएगा, कल दोपहर दो बजे। तो मैं इसी मैच की पांच टीम की कॉम्बिनेशन, उसके साथ दोस्तों आपको मैच डिटेल, पिच रिपोर्ट और दोस्तों प्लेयर एनालिसिस इस कंप्लीट वीडियो में बताऊंगा, जिसके मदद से आप हंड्रेड परसेंट विनिंग कर पाएंगे फैंटेसी ऐपों में, वो चाहे हेड टू हेड हो, एस एल हो या फिर जी एल हो। तो तीनों ही फॉर्मेट में आपको जीत मिलेगी अगर आप इस वीडियो को पूरा ही फॉलो करते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और किसी अनदर वीडियो को भी देखने का ज़रूरत नहीं है और कोई डिटेल निकालने का भी ज़रूरत नहीं है। सारा कुछ दोस्तों डिटेल आपको इस वीडियो में मिल जाएगा और हर कुछ आपको यहाँ पे दोस्तों मैं टीम के साथ बताऊंगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, पूरे वीडियो में बने रहेंगे बिना कोई भी भाग को स्किप किए हुए। तो चलते हैं दोस्तों, इस वीडियो में क्या मिलेगी वो तो जान चुके हैं, अब धीरे धीरे सारे बातों को यहाँ पे बात करते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल में पहली बार आए होंगे तो चैनल को SUBSCRIBE कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन भी दबा लेंगे और टेलीग्राम ग्रुप और इंस्टाग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में सारे ग्रुपों का लिंक दिया हुआ है, वहां ज्वाइन होते हैं तो आपको फर्दर फायदे और रेगुलर जीतने का आदत आपको जरूर हो जाएगा हमारे वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों पहले यहाँ पे आपको पिच के बारे में बता देते हैं। तो आपको जो पता ही होगा कि ये जो मैच है वो बॉलैंड पार्क पर में खेला जा रहा है, जो कि पिछला जो फिफ्टी फिफ्टी का मैच हुआ था वो इसी ग्राउंड पे हुआ था, जहां पे दोस्तों एवरेज स्कोर जो निकल कर आ रही है दो सौ चौवन रनों की एवरेज स्कोर निकल कर आ रही है और जो पिच है वो थोड़ा बैटिंग को फेवर करता है। हालांकि दोस्तों पिछला मुकाबला में यहाँ पे दो सौ अस्सी के आसपास स्कोर बना था और दोस्तों यहाँ पे इंडिया को हार का सामना करना पड़ा था। हालांकि दोस्तों South Africa की टीम भी अच्छी परफॉर्मेंस कर रही है, तो इस मैच में भी आपको तीन सौ के आसपास स्कोर देखने को मिलेगा इस ग्राउंड पे, क्योंकि दोस्तों इंडिया भी इस मैच को जीतना चाहेगी और अपना हंड्रेड परसेंट देना की कोशिश करेगी। दोस्तों इस पिच पे स्पिनर को ज़्यादा खासा परफॉर्मेंस है नहीं, मतलब ज़्यादा सपोर्ट है नहीं, तो स्पिनर को थर्टी परसेंट का सपोर्ट है और पेसर्स को यहाँ पे दोस्तों सेवेंटी परसेंट का सपोर्ट है। तो अपने जो टीम बनाएंगे उसमें पेसर्स रखने का ज़्यादा कोशिश करेंगे। और दोस्तों आपको पता ही है कि फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में बॉलर्स, बैट्समैन और ऑलराउंडर के परफेक्ट कॉम्बिनेशन आप बनाएंगे तभी आप जीत पाएंगे, क्योंकि दोस्तों ऑलराउंडर पे थोड़ा ज़्यादा फोकस रहता है क्योंकि वो बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करते हैं, तो वो भी ध्यान में रखेंगे। दस ओवर बॉलिंग करना कोई आम बात नहीं है, दो या तीन विकेट तो ईजिली ही मिल जाता है, वो भी ध्यान में रखते हुए दोस्तों यहाँ पे इस मैच में जो वेदर होगी वो क्लियर स्काई रहेगी और टेम्परेचर आपको तेईस के आसपास देखने को मिलेगा। ये पूरी की पूरी दोस्तों पिच की रिपोर्ट थी। दोनों ही टीमों की बात करें तो दोस्तों South Africa और इंडिया की बात करें तो इस सीरीज में हालांकि South Africa का पलड़ा भारी है, लेकिन दोस्तों रिसेंट के जो पाँच मुकाबले खेले गए हैं इन दोनों ही टीमों के माध्यम से, तो दोस्तों South Africa रिसेंट के पांच मुकाबले में मात्र दो ही मुकाबला विन कर पाई है और दो मुकाबले लॉस की है और एक मुकाबला नो रिजल्ट रहा है। वहीं बात करें इंडिया की तो दोस्तों रिसेंट के पांच मुकाबले में ये दो मुकाबले लॉस किए हैं और दोस्तों तीन मुकाबले विन किए हैं। तो यहाँ से तो इंडिया का पलड़ा भारी है, लेकिन जो पिछला मुकाबला खेला गया है South Africa ने जीता है और इसी सीरीज में जो टेस्ट सीरीज हुआ था उसको भी दो एक से South Africa ने ही जीता था। तो दोस्तों इस जो सीरीज में South Africa का पलड़ा भारी है, तो इस मैच में भी थोड़ा सा South Africa का पलड़ा ही भारी रहेगा। पचपन परसेंट इस मैच को जीतने की चांसेस South Africa की है और यहाँ पे 45 परसेंट इंडिया की है। हालांकि दोस्तों अगर मेरे प्रेडिक्शन से आप चलते होंगे तो इस मैच को इंडिया ही जीतेगा। तो चलते हैं दोस्तों अब यहाँ टीमों के बारे में और प्लेयरों के बारे में बात करते हैं। यहाँ तक तो आपको मैच डिटेल, पिच रिपोर्ट और दोस्तों आपको यहाँ पे टीम कंपेरिजन पता चल गया है। अब टीमों के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो मेरी पहली टीम होगी वो हेड टू हेड में आपको काम करेगी और यहीं पे दोस्तों मैं प्लेयरों के बारे में बात कर लूँगा, कौन प्लेयरों को कहाँ पे रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखेंगे बैटिंग के सेक्शन मतलब कीपर के सेक्शन में क्विंटन डिकॉक और यहाँ पे ऋषभ पंत। तो ऋषभ पंत को आपको मिनी जीएल में रखना है, हेड टू हेड में इनको रखना नहीं है दोस्तों। यहाँ पे मैंने क्विंटन डिकॉक को रख लिया, इन ये तीनों ही फॉर्मेट में रख सकते हैं आप क्विंटन डिकॉक को। तो मैंने यहाँ पे रख लिया अपने हेड टू हेड की टीम में। बैटिंग के सेक्शन में आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, विराट कोहली दिखेंगे दोस्तों जो कि पिछला मुकाबले में मात्र 62 पॉइंट दिए हैं, हालांकि अच्छा पॉइंट दिए दोस्तों, इस मैच में चलने की संभावना है। शिखर धवन शायद इस मैच में ना चले तो आप इनको रिप्लेस भी कर सकते हैं टेम्बा बावुमा की जगह पे। हालांकि दोस्तों टेम्बा बावुमा पिछला मुकाबला में चले तो इनकी भी संभावना थोड़ी कम है इस मैच में चलने की। तो आप देख ले सकते हैं दोस्तों शिखर धवन या फिर टेम्बा बावुमा दोनों में से किन्हीं एक को आप ही चूज कर सकते हैं। के राहुल को भी आपको रखना है दोस्तों अपने हेड टू हेड की टीम में और इनको तीनों ही फॉर्मेट में रख सकते हैं आप। यहाँ पे दोस्तों are van की बात करें, are van डर डुसन की, जो कि दोस्तों पिछला मुकाबले में बहुत ही अच्छा चले थे, 170 पॉइंट दिए थे और आपको मैंने कप्तान भी बना कर दिया था। तो इस मैच में भी आप रख सकते हैं इनको दोस्तों, लेकिन कप्तान और वाइस कप्तान बनाना चाहेंगे तो मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में बनाइएगा दोस्तों। डेविड मिलर की जगह नहीं बनती, इसको आप मिनी जीएल या फिर ग्रैंड लीग में ट्राई करें और जानेमन मलान को भी ग्रैंड लीग में ही ट्राई करें दोस्तों। श्रेयस अय्यर को अगर रखना चाहेंगे तो आप ग्रैंड लीग में, एसएल में इनकी जगह नहीं बनती और शायद दोस्तों इस मैच में श्रेयस अय्यर को जगह नहीं दिया जाएगा, शायद सूर्य कुमार यादव इस मैच को खेलेंगे तो वो भी खेलेंगे तो आप मिनी जीएल में इनको रखिएगा। मार्खम को रखना चाहेंगे तो रख सकते हैं, लेकिन मैंने अपने हेड टू हेड में टीम में जगह इनको दिया है। आप चाहें तो दोस्तों इनकी जगह टेम्बा बावुमा को भी रख सकते हैं। ऑलराउंडर के सेक्शन में आपको दो तीन ऑप्शन दिख जाएंगे जो कि आर अश्विन दिखेंगे दोस्तों और यहाँ पे यहाँ पे फ्लेकायो दिखेंगे दोस्तों, जो कि मैंने फ्लेकायो को रखा अपने टीम में। आप चाहें तो दोस्तों अश्विन के साथ भी जा सकते हैं। और दोस्तों आपके पास ऑप्शन वेंकटेश अय्यर रहेंगे तो उनको आप रखना चाहेंगे तो रख सकते हैं। हालांकि बॉलिंग को ऑप्शन दिया नहीं गया था पहला मुकाबला में, तो शायद इस मुकाबले में बॉलिंग को ऑप्शन दिया जाए और ये अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाएं आपको। बैटिंग बहुत ही ताबड़तोड़ करते हैं, लेकिन मुकाबला पहला में ये फ्लॉप रहे हैं। तो देखते हैं इस मुकाबले में क्या होगा। तो अगर रिस्क लेना चाहते हो तो आप इन पे ग्रैंड लीग पे लें, मिनी जीएल और एसएल पे ना लें दोस्तों। एम जैसन की बात करें दोस्तों, इनको भी आप ग्रैंड लीग में ही रख सकते हैं और मिनी जीएल में भी ट्राई कर सकते हैं। बॉलिंग के सेक्शन में आपके पास छः सात ऑप्शन रहेंगे, जैसे जसप्रीत बुमराह रहेंगे दोस्तों, तबरेज़ शम्सी, भुवनेश्वर कुमार या दीपक चहर में कोई एक खेलेंगे। मुझे लगता है दीपक चहर इस मैच को खेलेंगे और चहल इस मैच को खेलेंगे दोस्तों। आप इन सभी को मिनी जीएल में रखेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपके केशव महाराज को आप ग्रैंड लीग में ट्राई करेंगे, शार्दुल ठाकुर को आपको यहाँ पे दोस्तों तीनों ही फॉर्मेट में ट्राई करना है, लुंगी इंगड़ी को भी तीनों ही फॉर्मेट में ट्राई करना है। इस टीम की जो प्रीव्यू करें तो दोस्तों टीम आपको कुछ ऐसी दिखेगी जहाँ पे आपके पास सात बैटिंग के ऑप्शन है और पाँच बॉलिंग के ऑप्शन। अगर बॉलिंग के ऑप्शन आप बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे दोस्तों शिखर धवन को हटाकर यहाँ पे दोस्तों आर अश्विन को रखकर एक बॉलिंग का ऑप्शन और भी बढ़ा सकते हैं और बैटिंग का ऑप्शन। तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ दोस्तों, अगर बढ़ाना चाहेंगे तो बढ़ा सकते हैं और सेम टीम से भी जा सकते हैं। आपको हेड टू हेड में पक्का ही विनिंग मिल जाएगी। कप्तान और वाइस कप्तान सेम रहने दे, अगर चेंजेस करना चाहें तो, तो कर सकते हैं, बट मुझे लगता है कप्तान तो सेम ही रहेगा, वाइस कप्तान में थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, जैसे कि विराट कोहली, क्विंटन डिकॉक या फिर वैन आर डूसेन या फिर दोस्तों टेम्बा बावुमा को रख कर भी आप उनको भी ट्राई कर सकते हैं। हालांकि सेम टीम से जाएंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये मेरी पहली टीम है जिसको आपको हेड टू हेड और साथ ही साथ दोस्तों जीएल में भी ट्राई कर लेनी है। अब चलते हैं दोस्तों आपको दूसरी टीम दिखाते हैं, जो मिनी जीएल का कॉम्बिनेशन आपको दिखा देते हैं, वहाँ से आप उसमें क्या क्या चेंजेस है। तो दोस्तों इस टीम में देख पा रहे हो पहले मतलब विराट कोहली को मैंने कप्तान और वाइस कप्तान मैंने क्विंटन डिकॉक को रखा है, ये थोड़ा सेफ ऑप्शन चला गया है। और दोस्तों टेम्बा बावुमा भी इस टीम में है और आर वैन डूसन है, लेकिन दोस्तों इस मैच में आपको शिखर धवन नहीं दिखेंगे और इस मैच में दोस्तों आपको यहाँ पे फ्लेकायो भी नहीं दिखेंगे और ना ही अश्विन दिख रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों दोनों ही रिस्की प्लेयर हैं, तो रिस्क थोड़ा लेने, लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं मिनी जीएल में। हालांकि दोस्तों थोड़ा ही रिस्क लीजिएगा, ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों बॉलिंग के सेक्शन में भी सेम ही है, एक बॉलर यहाँ पे चहल चेंज है, तो चेंजेस करना चाहते हो तो कर सकते हैं अपनी टीमों में, क्योंकि दोस्तों पचास ओवर का टीम है, मैच है, कोई भी चल सकते हैं और किन्हीं पे ज़्यादा आप दाव नहीं लगा सकते हैं, सभी को मौका मिलेगा और सभी आपको यहाँ परफॉर्मेंस करके दिखा सकते हैं, तो आप किन्हीं पे दाव खेल सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो मैं दाव खेल रहा हूँ जिस पे वो अच्छे प्लेयर है और हमेशा आपको परफॉर्मेंस देते हैं, निराश भी नहीं करेंगे। तो ये मेरी दूसरी टीम है जिसको आपको मिनी जीएल और साथ ही साथ ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेनी है। आप चलते हैं दोस्तों आपको ग्रैंड लीग की टीम दिखाते हैं। तो दोस्तों ये मेरी ग्रैंड लीग की तीसरी टीम है, मतलब तीसरी टीम है इस वीडियो की, और ग्रैंड लीग में इस टीम को लगाना है। इस टीम को मैंने दोस्तों बैटिंग फेवर करते हुए टीम बनाया है, जहां पे दोस्तों आपको मात्र चार बॉलिंग के ऑप्शन, वो भी तीन बॉलिंग ऑप्शन इंडिया की तरफ से और मात्र एक ही बॉलिंग का ऑप्शन अगर यहाँ पे आपको South Africa की तरफ से मिल रहे हैं। चार बैटिंग के ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं South Africa की तरफ से और चार बैटिंग के ऑप्शन आपको इंडिया के तरफ से। तो ये भी टीम बहुत ही तगड़ी है, अगर यहाँ पे बैटिंग अच्छा खासा होता है तो ये टीम आपको ईजिली विन करवा सकता है। तो दोस्तों इस टीम को आपको ग्रैंड लीग में लगानी है, आप ईजिली विन कर सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों आपको दिखाते हैं चौथी टीम। तो दोस्तों मेरी चौथी टीम है जिसको मैंने ग्रैंड लीग के लिए डिजाइन किया। इस टीम में खासियत ये है कि मैंने यहाँ पे क्विंटन डिकॉक को नहीं रखा, आर पंत को रखा है और दोस्तों मैंने यहाँ पे जेनसन को वाइस कप्तान और कप्तान देख पा रहे दोस्तों लुंगी इंगड़ीनी को बनाया है। इस टीम में चार बॉलिंग के ऑप्शन आपको South Africa की तरफ से मिल रहे हैं और तीन बैटिंग के ऑप्शन South Africa की तरफ से। मात्र यहाँ पे दोस्तों आपके बैटिंग कम है South Africa की तरफ से, लेकिन बॉलिंग अच्छी खासी अगर South Africa करती है तो ये टीम आपके लिए बेस्ट हो जाएगी और आप ईजिली विन कर सकते हैं। तो इस टीम को आपको ग्रैंड लीग में लगानी है दोस्तों।
आखिरी टीम दिखा दीजिए, मेरी आखिरी टीम है जहाँ पे मैंने तीन ऑप्शन बॉलिंग के रखे हैं इंडिया की तरफ से और पांच बैटिंग ऑप्शन आपके यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मैंने South Africa की तरफ से रखी है। अगर बैटिंग अच्छी खासी South Africa करेगी तो ये टीम आपके लिए बेस्ट हो जाएगी और इंडिया को फेवर करते हुए भी एक आप टीम बना सकते हैं जहाँ पे बैटिंग फेवर कर सकते हैं इंडिया की तरफ से। हालांकि दोस्तों यहाँ पे बॉलिंग फेवर है इंडिया को, लेकिन ये टीम भी बहुत अच्छी तगड़ी है और इस टीम से भी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। कप्तान और वाइस कप्तान अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं या फिर आप मेरे हिसाब से जाएँ तो आपको फ़ायदा होगा। तो दोस्तों ये पाँचों की पाँचों टीम होती है, पाँचों टीमों को आपको लगा लेना। इनकेस इनमें से कोई चेंजेस होती है तो मैं अपडेट आपको टेलीग्राम पे कर दूंगा, इंस्टाग्राम पे कर दूंगा, वहाँ पे जरूर फॉलो कर लेंगे। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।